You are watching Bitbns news.
Hello and नमस्कार। अभी मार्केट पूरी तरह से वॉलेटाइल है, इसलिए यूजर्स के लिए ये जानना महत्वपूर्ण है कि Crypto की दुनिया में क्या हो रहा है, Crypto से जुड़ी क्या खबर है। तो ये सुनिश्चित करें कि आप रोजाना Crypto समाचार देखें और अपने आप को updated रखें। आज की हेडलाइन, सुशी स्वैप 2.0 रोड मैप जारी करके प्रोजेक्ट की न्यू अप्रोच को प्रेजेंट किया। दो मेजर वेल ने 271 बिलियन Shiba Inu की 6.6 मिलियन डॉलर में खरीद की। टॉप वॉलेट के पास अब 1.4 बिलियन डॉलर वर्थ के Shiba Inu है। 5 बिलियन Shiba Inu 24 घंटों के अंदर बर्न हुआ, 15.8 बिलियन बर्न पोर्टल के लॉन्च के बाद से। सैंडबॉक्स ने 28 अप्रैल को मेगा सिटी 2 लैंड की सेल स्टार्ट की। ब्यूनस एरिस कंफर्म करता है कि यह सिटीजन्स को Cryptocurrency के साथ टैक्सेस का भुगतान करने की अनुमति देने की योजना बना रहा है। ब्लाइंड डेस्क, आरएसके और बिटकॉइन डिफाई में दो नए स्टेबल कॉइन्स लाता है। बिटकॉइन स्टार्टअप एम्बॉस ने सेकेंड लाइटनिंग लिक्विडिटी मार्केट का शुभारंभ किया। ऑस्ट्रेलिया के पहले बिटकॉइन ईटीएफ्स का लॉन्च पोस्टपोन हो जाता है। मेटा मेटावर्स के लिए रिटेल स्टोर लॉन्च करेगी। ह्यूमन राइट्स फाउंडेशन ने बिटकॉइन प्रोजेक्ट्स के लिए 5 BTC ग्रांट दिया। एनएफटी की बिक्री Crypto मार्केट क्रैश के बावजूद आसमान छू रही है। वेब थ्री सॉल्यूशंस का लक्ष्य अमेरिका के रियल एस्टेट मार्केट को और एक्सेसिबल बनाना है। फायरब्लॉक टेरा के डिफाई इकोसिस्टम तक इंस्टीट्यूशनल रीच को एक्सपैंड करता है। रिटायरमेंट प्लान्स में बिटकॉइन निवेश की अनुमति देने के लिए फिडेलिटी। सुशी स्वैप 2021 की सबसे बड़ी डिफाई प्रोजेक्ट में से एक थी, जिसमें सुशी इकोसिस्टम में एक सेंट्रल प्रोडक्ट था। प्रोजेक्ट के लगभग कंप्लीट डिसेंट्रलाइजेशन ने चारों ओर इंडिविजुअल की एक इंडिपेंडेंट टीम बनाने की अनुमति दी, लेकिन बड़े कारोबार के बाद योजना के अनुसार चीजें नहीं हुई। जैसा कि प्रोजेक्ट के नए अप्रोच से पता चलता है, सुशी स्वैप फ्यूचर में Trident A M M 2.0 multi chain launch, shoyu redesign, limit order and life की अदर क्वालिटी रिलीजेस जैसी फीचर्स और सॉल्यूशंस को जारी करेगा। दो मेजर ईटीएच वेल ने पिछले 24 घंटे के भीतर 271.13 बिलियन Shiba Inu मूल्य 6.63 मिलियन अमेरिकी डॉलर खरीदा। सबसे लोकप्रिय कैनाइन थीम वाली Cryptocurrency के ऑनगोइंग एक्युमुलेशन के बीच एक एथेरियम वेल ने 219.33 बिलियन से अधिक Shiba Inu टोकन हड़प लिया है। वेल ने शीप को 5.45 मिलियन डॉलर में खरीदा था। वेल स्टैट्स द्वारा उपलब्ध कराए गए आंकड़ों के अनुसार ब्लू वेल 0073 लेबल वाली वेल ने एक महत्वपूर्ण ट्रांजैक्शन के माध्यम से कुल 219.33 बिलियन शीब हासिल किया, जिसकी वैल्यू 5.45 मिलियन डॉलर के बराबर है। शीब बर्न पोर्टल 23 अप्रैल 2022 को लॉन्च होने के बाद से बड़े पैमाने पर ट्रैक्शन प्राप्त कर रहा है। एक नए बर्न पोर्टल की मदद से पिछले 72 आवर्स में 15 बिलियन से अधिक Shiba Inu टोकन को स्थायी रूप से सर्कुलेशन से बाहर कर दिया गया है। Authoritative and most dedicated Shib growth breed members में से एक आर्चेंजल द्वारा पोस्ट किया गया एक tweet. Mega city 2 sandbox metaverse द्वारा लेटेस्ट एक्सपेंशन प्रोजेक्ट है। मेटावर्स का यह नया एक्सपेंशन मेगा सिटी 1 का एक्सटेंशन है और प्रोजेक्ट को सेकंड स्टेज में पुश करने के लिए इस हब में नए नाम लाता है।
नई प्रवेश करने वाली फर्म्स द सैंडबॉक्स मेटावर्स में tourism, hospitality, culture, media, education, banking, investment, music और एंटरटेनमेंट जैसे थ्राइविंग इंडस्ट्री की एक वाइड रेंज लाती है। लैंड की बिक्री 28 अप्रैल से शुरू होगी और मेटावर्स 38 लैंड्स को ओपन सी में ऑक्शन के लिए लिस्ट करेगा। अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस एरेस की सरकार के चीफ होरेशियो लरेटा ने कंफर्म किया कि सिटी अपने सिटीजन्स को Cryptocurrency के साथ कुछ टैक्स का भुगतान करने की अनुमति देगा। यह एक डिजिटाइजेशन प्लान का हिस्सा है जिसे शहर ने ब्यूनस एरेस प्लस नाम दिया है, जो शहर के सिटीजन्स के साथ रिलेशंस को सरल बनाने का प्रयास करेगा। बिटकॉइन नेटवर्क के लिए डिफाई प्रोटोकॉल को आकर्षित करने के लिए रूट स्टॉक इकोसिस्टम मोमेंटम प्राप्त करना जारी रखता है। ब्लाइंडेक्स आरएसके के साथ अपने प्रोटोकॉल को इंटीग्रेट करने के लिए लेटेस्ट प्रोटोकॉल डेवलपर्स में से एक है। अब ब्लाइंडेक्स टीम ने कॉम्प्रहेंसिव इकोसिस्टम के लिए दो एल्गोरिदम स्टेबल कॉइन लॉन्च किया, ग्रेट ब्रिटिश पाउंड और सोना। रूट स्टॉक ने बिटकॉइन नेटवर्क में स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट फंक्शनैलिटी लाई है। एम्बॉस टेक्नोलॉजी लाइटनिंग नेटवर्क पर लिक्विडिटी बाय और सेल करने के लिए नया मार्केटप्लेस मैग्मा लॉन्च कर रही है। मैग्मा एक नोवल HODL इनवॉइस का उपयोग करता है जो एक चैनल की खरीद को पूरा करने से पहले तीन ऑन चेन कंफर्मेशन की वेट करता है। मार्केटप्लेस रेपुटेशन को भी ट्रैक करेगा, दोहराने वाले दोहराने वाले ऑफेंडर्स और कंफर्म चीटर्स को हटा देगा। ऑस्ट्रेलियन फाइनेंशियल रिव्यू की एक रिपोर्ट के अनुसार ऑस्ट्रेलिया के पहले बिटकॉइन एक्सचेंज ट्रेडेड फंड के लॉन्च में देरी हुई है। जैसा कि यू टुडे द्वारा रिपोर्ट किया गया था, बिटकॉइन ईटीएफ की शुरुआत के कारण 27 अप्रैल को ऑस्ट्रेलिया के फाइनेंशियल मार्केट के लिए एक ऐतिहासिक दिन माना जाता है। कॉस्मोस एसेट मैनेजमेंट के बिटकॉइन ईटीएफ को ऑस्ट्रेलिया सिक्योरिटी एक्सचेंज से अप्रूवल प्राप्त करने के बाद मॉर्निंग लोकल टाइम 10:30 पर लाइव होना था।